Cricket Ki Bamchak is presented by HOWZAT in association with 5paisa.com.
Venkatesh Iyer IPL 2021 second leg के सबसे चर्चित खिलाड़ियों में से एक ऐसा बल्लेबाज जिसने आते ही सबको अपनी बल्लेबाजी का मुरीद कर दिया है। अय्यर ने IPL के अपने दूसरे ही मैच में 50 जड़ सबको अपनी काबिलियत का जलवा दिखा दिया है। हर कोई Venkatesh Iyer की तारीफ कर रहा है और साथ ही लोगों में उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की उत्सुकता भी है। ऐसे में हमने सोचा कि क्यों ना आपको इस नई सनसनी के बारे में बताया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं मध्य प्रदेश के लिए रणजी खेलने वाले इस लड़के की कहानी जो आजकल Kolkata Knight Riders में छाया है। वेंकटेश का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ। वेंकटेश के पिता मानव संसाधन सलाहकार यानी ह्यूमन रिसोर्स कंसल्टेंट हैं और मां ने कई साल तक अस्पताल प्रबंधन में काम किया है। वेंकटेश के परिवार ने उन्हें पढ़ाई से ज्यादा खेल पर ध्यान देने के लिए प्रोत्साहित किया। अपने क्रिकेट करियर का क्रेडिट अपनी मां को देते हुए वेंकटेश ने क्रिकइन्फो से कहा था, सच कहूं तो मैंने खेलना तब शुरू किया जब मेरी मां ने मुझ पर घर बैठकर किताबों में घुसे रहने के बजाय बाहर जाकर खेलने का प्रेशर डाला। हालांकि इतने प्रेशर के बाद भी अय्यर 19 साल की उम्र तक क्रिकेट सिर्फ मजे के लिए ही खेलते थे। इसमें करियर बनाने जैसा उनका कोई प्लान नहीं था। उन्हें ज्यादा मजा पढ़ाई में ही आता था और जल्द ही उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंसी के साथ बीकॉम में भी एडमिशन ले लिया। साल 2016 में CA का इंटरमीडिएट एग्जाम भी निकाल लिया, लेकिन तब तक अय्यर मध्य प्रदेश की सीनियर टीम के लिए T20 और 50 ओवर में अपना डेब्यू कर चुके थे। और फिर वेंकटेश ने CA की पढ़ाई छोड़ MBA में एडमिशन ले लिया, लेकिन अब तक उनका मन क्रिकेट में भी लगने लगा था और अब उन्हें मिलने वाला सपोर्ट भी घर से निकलकर कॉलेज तक आ गया था। कॉलेज के मैनेजमेंट ने उन्हें अटेंडेंस वगैरह के लोड से पूरी तरह से दूर रखा, लेकिन दुनिया जानती है कि भारत में क्रिकेट में करियर बनाना आसान नहीं है। ऐसे में अय्यर ने पढ़ाई का दामन भी पकड़ कर रखा और साल 2018 में एक जाने माने अकाउंटिंग फर्म ने उन्हें जॉब ऑफर की। अब अय्यर को शायद आखिरी बार पढ़ाई और खेल में से किसी एक को चुनना था और उन्होंने क्रिकेट को चुना। अय्यर साल 2015 से मध्य प्रदेश के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेलने लगे थे और रणजी ट्रॉफी तक पहुंचने के लिए भी उन्हें ज्यादा समय नहीं लगा। अय्यर को साल 2018-19 के रणजी ट्रॉफी सीजन के लिए चुना गया और फिर साल 2020-21 में उन्हें मध्य प्रदेश की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की टीम में चुना गया। अय्यर ने इस टूर्नामेंट की 5 पारियों में MP के लिए सर्वाधिक 227 रन बनाए। अय्यर ने ये रन 75.66 की एवरेज और 149.34 की स्ट्राइक रेट से बनाए। और फिर उसके बाद हुई विजय हजारे ट्रॉफी में उन्होंने पंजाब के खिलाफ 146 गेंद में 198 रन बना दिए। 50 ओवर फॉर्मेट में आई इस पारी ने बचा हुआ काम भी पक्का कर दिया और अब अय्यर पूरी तरह से लाइमलाइट में आ चुके थे।
इसी प्रदर्शन के दम पर KKR ने अय्यर को IPL 2021 के लिए अपनी टीम में शामिल कर लिया। हालांकि फर्स्ट लेग में उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन जैसे ही IPL 2021 का दूसरा लेग आया, अय्यर की किस्मत ने करवट ली और 20 सितंबर 2021 को फाइनली उन्हें IPL debut करने का मौका मिला। मुकाबला था रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम से। अपने पहले ही मैच में अय्यर ने एक छक्के और 7 चौकों की मदद से 27 गेंद पर 41 रन की नाबाद पारी खेली और सबको अपने हुनर से वाकिफ करा दिया। पहले मैच में अय्यर पचासा बनाने से चूक गए, लेकिन उसकी भरपाई उन्होंने अपने दूसरे मैच में कर दी। 23 सितंबर को मुंबई इंडियंस के खिलाफ हुए मैच में अय्यर ने फिर से एक शानदार पारी खेली और इस बार भी अपनी टीम की जीत में अहम योगदान निभाया। अय्यर ने अपनी पारी की शुरुआत ही ट्रेंट बोल्ट को जबरदस्त छक्का जड़कर की। उसके बाद अय्यर ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और महज 30 गेंदों में 53 रन की बहुमूल्य पारी खेली। अय्यर ने इस पारी में 3 छक्के और 4 चौके जड़े। ये खबर आपके लिए लिखी है प्रवीण ने, कैमरे के पीछे राशिद और मैं मेघा। आप देखते रहिए The Lallantop.